नमस्कार स्वागत है आपका आपके अपनी यूट्यूब चैनल मेडिकली स्पीकिंग पर और मैं हूँ आपके साथ प्रेड़ना सर्दियों में पिस्ता खाना शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है पिस्ता में विटामिन सी, विटामिन ए, आइरन, केलशियम, प्रोटीन आदी कई पूशक तत्व पाये जाते हैं जो हमारी रोग प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ाते हैं पिस्ता खाने से हमारा मेटाबोलिजम बढ़ता है जिससे हमें सर्दी जुखाम और अन्य बिमारियों से बचाफ करने में मदद मिलती है यह हमारी तवचा, बालों और नाखनों के लिए भी बहुत ही लाबदायक होता है पिस्ता में ओमेगा 3 फैटी एसिड भी होता है जो रिदय स्वास्त के लिए लाबदायक होता है आईए इस वीडियो में जानते हैं पिस्ता खाने के कई फायदे पिस्ता एक बहुत ही फायदेमंद चीज है दोस्तों इसमें विटामिन, मिनरल्स और एंटी आक्सिडेंट्स जैसे कई पोशक तत्व होते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है एक स्वस्त व्यसक व्यक्ति को रोजाना कम से कम 3 से 4 पिस्ता जरूर खाने चाहिए जी हाँ दोस्तों पिस्ता खाने से एंटर्जी लेवल बढ़ता है इंपूनिटी मजबूत होती है और हड़ियों में और दातों में भी मजबूती आती है गर्बवती महिलाओं के लिए तो रोजाना दो से तीन पिस्ता खाना और भी ज्यादा फाइदिमंद होता है हाला कि एक दिन में चार से ज्यादा पिस्ता खाने की सलाहन नहीं दी जाती है अधिक मात्रा में पिस्ता खाने से कुछ स्वास्त सम्बंधी समस्याई भी हो सकती है जैसे पेट दर्द, एसिडिटी, डस्त आदी इसलिए पिस्ता ज्यादा मात्रा में कभी नहीं खाना चाहिए इसके अलावा दोस्तों पिस्ता दिल के लिए भी फायदेमन साबित हो सकता है पिस्ता में मौजूद एंटी ऑक्सिडेंट गुण और फाइबर बलड में बैड कॉलिस्ट्रॉल की मात्रा को कम करने में सहायक होता है साथ ही पिस्ते को रोजाना खाने से बलड में गुड कॉलिस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ती है जो हमारे हार्ट के लिए फायदेमन है इस प्रकार पिस्ता से होने वाली गुड कॉलिस्ट्रॉल स्तर की वृध्धी कई कार्डियो वस्कुलर रोगों और हार्ट अटैक के खत् कर सकती है पिस्ता में पाए जाने वाले पोशक तत्व तवच्छा के लिए भी फायदेमन्द होते हैं पिस्ता में विटामिन E, एंटी ऑक्सिदेंट और फैटी एसे जैसे कई तत्व पाए जाते हैं जो हमारी तवच्छा की देख भाल में मदद करते हैं बढ़ते वजन और मोटापे से जुड़ी समस्याओं से बचने के लिए पिस्ता एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है पिस्ता में कैलोरी बहुत कम होती है लेकिन फाइबर और पानी की मातरा ज्यादा होती है यह आपके पेट को लंबे समय तक भरा हुआ रखता है उमीद है आपको यह जानका पारियों के लिए सब्सक्राइब कीजे आपका अपना चैनल मेडिकली स्पीकिंग धन्यवाद